हेलो आपने मेरा डिलिएरी को वीटो देखा या नहीं देखा तो जरू शुदिर को यह पर आई बटन में दिया हुए रिसेंट्ली में ने मेरी बाइक है और इसकी डिलिएरी भी बहुत अच्छी तरीकों से हुई है मेरे सब दोस्त लोग आये थे like मेरी ममी तो बूल लिथी कि क्या दुलन लेने को दारहा है क्या प्रिलेट कर पाते रहोगे कि like लड़कों को like लड़कों को लड़कों को लगा होता है न आ जब पूछों मत और कारेद भी होता है पर मुझे ज़्यादा तर भाान से यह नहीं है लगाव नहीं तो मैं भुवह चैम से वेट कर रहा था इस उक्ट कर रहा था च Chris फैनला थोड़ा सहा अब्रेड किया और अप्रेड करते ही जहां पर में 125cc की चला रहा था वहां से 450cc की बाइक चला रहा हूं तो तो यह तो डर लगता है क्योंकि 125cc के चलने में तोड़ासा इजी है और जबकी 450cc की बाइक चलना बहुत ही तो फिर प्रव्लम होता है तो यह जाते हैं विदिन टेंट टेंटी डेज में आप युज़ वह जाओगे बट बाइक में तो अपग्रेड हमने कर लिया बट सेफटी में भी अपग्रेड कर रहा जरूरी है लाइफ में जैसे जैसे आपका बाइक की पावर बढ़ती है आपको सेफटी भी इंक्रिस करना पड़ता है अब एक्टिवा चला रहे थे तो मैंने इतना ध्यांग नी दिया टाइम हा गया था तो एक-एक करके मैंने अपग्रेड किया है वे तो अपग्रेड किया है हमार कुछ Lord की सिफ्टी के और सबसे परेड किया है उसका ऊपोनेंट अगरो से कुछ हो जाता है तो डिकवर या बहाव की मचरा बहुत ही न्युन होता है और और मैं बात ओंve सर को अगर कुछ हो जाता है तो बहुत कम चंसे रैर चंसे से कि आप बचपाओगे तो यह आपका इंजरी हो शकती है तो वहाप अगर आप सर्वाइब कर जाते हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो 99% चंस्ट नहीं होता है तो उसलिए आपको आपके सर के सेफटी का ध्यान रखना जरूरी है फिर आप मेरी साब से ऐसा नहीं है कि आप 450 CC की भाई के तो ही रखो नॉर्मल्ली एकर आप एक्टिवाय भी चला रहें फिल भी आपको उस पर ध्यान रखना जरूरी है तो आध मैंने वही अप्लेड किया है मैंने हेलमेट लिया इस इस कंपनी का एक्जार का और एक्जार का एलमेट क्यों लिया है इसका रिजन है क्योंकि जो मेरी बाइक है उसका जो कलर काजा ब्रॉंग उससे थोड़ा सा रिलेटेवल कलर है और आप यह सोसर होगे कि मैंने कलर वाइज एलमेंट लिया है तो ने एक पटिकुलर वेलेंट लिया है अगर आपको तो दिखाऊंगा आपको मालूम पड़ जाएगा के क्या रहेगा मार्केट में बहुत सारी कंपनी हैं मैं उनको हैलें तो कंपनीया है जिनका सेफ्टी भी अच्छा है इस यंका एक क्वालिटी भी अच्छा है और ग्राफ बूलते हैं या कुछ तो बोलते हैं आपको श्क्रीन पर दिखता रहता है क्या बोलते हैं कि एक जर्ड मुझे नाम याद में बूलिया हूँ साथ में एक यहां पर स्कॉइलर वादाय क्या तब दिखांगो आपको एंड में और जैसे हम इसको इफ। ऊपनिं कते तो आपको यह पर एक ब्रैंडिंग में ऑ यहां पर खे Mitt वीडियो को देखने को कि कौनसे हल्मेट लिया है और मेरे बात उनका रहता है कि प्राइस क्या है प्राइस भी आपको दिखांगा पर एंड में बट उसके बढ़े ग्राफिक तो डीची का मैंने लिया यह जोकर मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैंने कलर कॉमिनेशन के व बाइक का कलर है और यह भी थाँ वाइट काइप है अगर हाँ वह ओफट और वाइट के हिसाब से बहुत लिए और मेरा जो टैंग के वह पूरा खाली है सिर्फ कलर ही उस पे ना कोई ग्राफिक के कुछ नहीं तो इस पर मैं यह वाला ग्राफिक यह हां जो जो कर रहता है वा ग्राफिक भी आप देखो के जो कलर और कलर कॉंबिनेशन ने बहुत अच्छे से यूज किया हुआ है यह पर लिखा हुआ यह एक्जार और जैसे मैंने आपको बोलाता है कि मैंने सेफटी का भी मैंने प्रायोटी रखा है तो इस पर आप देख पाते होगे तो यहां पर इसीए जो यूरोप का सेडिफिकेशन है वह मिलता है डॉट मिलता है जो यूएस का है और आइसाई आइसाई तो अपना इंडिया का यह आई एसाई नहीं रहेगा तो आप इसको सेल नहीं कर पाऊगे तो यह है और इसका जो वेट है यह टोटल कुस तो हां शोला सो ग्रा अपने जोटल के लिए और थोड़ा साइब तो बहुत ही अच्छा है मेरे को एक नजर में इसे प्यार हो गया तो बोलते हैं एक नजर में ही प्यार होता है यह यह मेरा प्यार बाइक और हैलमेट जोनों से हम यह है और इसकी वाइजर के बात करें तो यह पिन लोग रेडी यह पर देख पाते हैं यह यह पिन लोग की है आप जब यूज करना चालू करोगे तो श्का पिल यह लो कर निकल दोगे तो पिनलोक आप यूज कर पाऊंगे पिन लोक पीनलोक के वेशीकली यह यूज होता है कि विंटर में आप जबी भी रैड करते हो तो फॉग तो आज़ा पर फोग नी होगा और आपको जो विजिबिलीटी एग्दम क्लियर रहे और इसको वाइजर मेकनिजम में इतना इज़ी एक आपको वाइजर चेंज करना अगे से करना है यह रात में जिखेगा नहीं तो अगर आपको रिबह करना क्या यह जो रेड़ बिटन है इसे हमको प्रेस करना है और यह सब को पूलाएट निकल दाएगा इतना इजी इसका मेकनिजम है और साथी में इसमें आपको सन वाइजर भी मिलता है अगर आपको इसको क्लोज करना देगा तो यह सब क्लोज कर सकते हो और यह लेफ्ट एंड शैड में दिया हुए ताकि आपको एक्सेलेटर से आपको हाथ हाटानी जरूर नहीं पड़ेगी और लेफ्ट एंड शैड साथ यहां पर यूज कर पा होगे और अभी के यूट्यूब लाइक अभी का जर्ने से नहीं इसमें आप देख पाते होगे कि हार एक हेलमेट के वाज़े में आपको यहां पर इंटरकॉम दिखी जाता है उसके लिए यहां पर अंदर अंदर आप होगे यहां पर आपको और स्पिकर पॉऌकेट भी दिया हुआ है अई इसे लापको स्पिकर पॉर्इक Черफ भी दिये हुआ है तो तो है अरंचे इंटर कौम यहां पर लगा सकते हो और speaker को यूज कर सकते हो और on the go राइड में आपको अगर और पर लगाना करकु नार्मली को चसाथ तो अपर आपको लगाना रहेगा तो आप सकते हैं मैं आपको लगा के दीखाता हूँ कि सपटर लगा कि कैसा लूक आता है और उसको निकाल ना भी बहुत हीज्ट और साथ में आपको एक पाउजिंग इसके अदर आपको एक एक जोर का स्टिकर मिलता है फिर एक आपको नौर्मरी टैग मिलता है जोकर का जो यूजने इसका कुछ एक आपको दो रिफ्लेटर मिलेंगे आपको हेलमेट पर लगाना तो लगा सकते हो और यह ब्लड गुरूप के जो टैग्स होते ही आपको मिलेंगे यह लगा लो तो आपको इसी पड़ेगा क्या आज आता है किसे होना तो नहीं चीह है दो इसी पड़ेगा यह चोटा सपाड़ दियो हो है अगर आपको बड़ा सपाड़ मीड़ा दियो में एक कि यह कुंड लोगो दिया होगा है एकज़ोल का आपको अगर यहां पर इस आड़ पर लागाना है तब लगा सकते हो मै को आपको नहीं है और इसमें वैंट इतने भयंकर और मस्त दिये हुए ना एक यह राइवेंट कि यह वैंट वरकिंग है यह यूज होता है मेरा पाल एक स्टड का हैलमेट था अपने देख रहे हो बसी कली सब के पास रहता है उसका वैंट इतना इतना गटिया है कि मैंने देखा अपन किया नहीं और मेरा आधा थे मेना कुछ ओपन करते रहता हूं तो मैंने ओपन किया वेंट देखा यह व्यूंट पूरा पयके खाले नाम के लिए वैंट है बट यह एक्चली यह वरकिंग हुले यहां से तो आपको में वीडियो में दिखाने पाँंगा बट आप देखो के तो आपको लाइक आप थुलिख सकते हो इन अब थुल देख सकते हो तो जरू से आपको जो विंड है अपको प्रोपरली अंदर से लाइक प्रोपर होगी और भी बहुत सारी यह वेंड है फिर रहाँ पर यहां पर देख पते होगे है यह फिल टिन तीफ यह से आप विंड जो रहता है वह अंदर आती है और ये एक्सिट है और आप आपको ठीक लेगें वह सकते हैं आपका बिन्ड जो है एर जो है वह पासावड होती है तो बेस्ट है आर इसकी पैडिंग पैडिंग मैं कैसे बूतको इसकी पैडिंग उतनी स्थे और इतनी किस न होगा के आपको फिल इंहां किक डॉने माunda के मेड़्ained आपको यहां पर चीन माउंड भी दिया हुए अगर आप लॉगिंग करना चाहते हो तो आप यहां पर माइक रख सकते हो तो आपको विंड नॉज नहीं आएगा और स्पीकर पॉकेट तो है और यह जो पूरे पैडिंग है आप निका सकते हो रिमो रिमो बले और वासे बले तो यह थोड़े से घीज जाते है तो आप उसको चेंज कर सकते हो तो कुछ इस प्रकारी था और आपको मैं चेंज करेंके दिखा तो वाइजर के वह रूडियम वाला वाइजर एरिडियम हाँ याद आगया ऐसे इरिडियम बोलते है इरिडियम वाइजर तो इसको आप लगा के दिखाते हो और बहुत इजी मेकनिजम है तो विजन मिनिट में आपको इसको निकल के दिखाते हो तो तो यहाँ पर यह लग चुका है और बहुत अच्छा लइक इसमें आपको छोड़ा सब अलग मिलेगा बट यह मैं रेक्यम मुद्र करूंगा कि सीउप और जी डिन में चला पहयं के रहां तो दिखे गांगा कुछ नहीं आपको यहां पे नहीं दीख रहा है आपको थोड़ा सा फ्लांट करना है आपको थोड़ा सा लारत हम Sorf करना तो यह बहुत ह counting अचा है और हम यही था आज की व्रियो के लिए और में जो इसका फिक है इसका प्राइस कि है तो इसका प्राइस है 6500 और ऐसको हर प्लेस पर यही प्राइस मिलेगा 6500 अगर आपको पैचान वाल रहेगा तो आपको आपको थोड़ा सा डिस्वाण मिल सकता है बट मैंने यह लिया है उर्वी ऑटो मोबाइल जो ग्रांट रोड में मुंबई में वहां पर आपको अच्छा बेस्टेट मिलेगा और उस जो 100 पर उस पर आपको हर एक टाइप की आपको कंपणी मिलेगी हैलमेट की और हाँ अगर आप बेसिक लेकर आप वीगो लॉक्स का अगर रेफरेंस दे दोगे तो आपको अच्छा सा डिस्कौन भी मिलेगा और क्योंकि मैं यह बता तो नहीं पाहूंगा कितना मिलेगा क्योंकि डिफर होता है कम कंपनी तो आपको आपे मिल दाएगा अच्छा साथ उर्वी ओटो मपास मैं एडर्स दे दूंगा और नंबर भी दे दूंगा बस मेंशन करना वीगो लॉक्स का हमने वीडियो देखा है तो आपको कुछना को जरू मिलेगा तो आज के वीडियो के लिए इतना है एकर आप